Hello children, in this video you will get to know what are the negative effects of technology on people's health. Okay, लोगों की हेल्थ पर टेक्नोलॉजी का क्या नेगेटिव प्रभाव पड़ता है and how we can use the technology in a healthy way, और हम टेक्नोलॉजी को एक हेल्दी तरीके से कैसे यूज करते कर सकते हैं। Fine, so here we have awareness about health concerns related to the usage of technology. तो लोगों के अंदर एक Awareness होनी चाहिए अपनी हेल्थ को लेकर कि अगर वो टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं तो उनको क्या क्या उनके ऊपर प्रभाव पड़ सकते हैं। Fine. Technology has become an integral aspect of people's life and will continue to do so in future. Technology क्या बन चुकी है, हमारी लाइफ का एक एक इंटीग्रल पार्ट बन चुकी है, एक अभिन्न अंग बन चुकी है। ओके, और फ्यूचर में भी ऐसा कंटिन्यू रहेगा। Okay, If technology did not exist today, human would not have smartphones, laptops, iPads or social media platforms. अगर टेक्नोलॉजी नहीं होती तो ना तो हमारे पास स्मार्टफोन्स होते, ना लैपटॉप्स होते, आईपैड, सोशल मीडिया, कुछ नहीं होता, right. These electronic gadgets have all been developed over time to improve and facilitate people's life. तो ये जो electronic gadgets over the time develop हुए हैं, उन्होंने क्या किया है, हमारी लाइफ को बहुत सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड की है, हमारी लाइफ को इम्प्रूव किया है, right. Today technology provides people with many benefits. Technology के बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं। We can use our digital devices to improve our diet, track our fitness efforts. हम डिजिटल डिवाइसेस का यूज करते हैं अपने डाइट्स को इम्प्रूव करने के लिए, अपने फिटनेस एफर्ट्स को ट्रैक करने के लिए। Okay, technological advancements have improved our health care system. Technological advancement की वजह से हमारे हेल्थ केयर सिस्टम में बहुत इम्प्रूवमेंट आया है। Technology technology gives a boost to our confidence. Technology की वजह से हम बहुत सारे एरियाज है जहाँ पे हमारा क्या है, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बूस्ट हुआ है, बहुत इंक्रीज हुआ है। Okay, educational activities can be design. Technology की वजह से आप क्या कर सकते हो, अपनी एजुकेशनल एक्टिविटीज को डिजाइन कर सकते हो। लाइक जैसे छोटे बच्चे हैं, उनको क्या होता है, मल्टीमीडिया क्लासेस में अगर पढ़ाया जाए तो they get it easily, उनको बहुत जल्दी से समझ में आता है, instead of if you are writing on the board और समथिंग एल्स। ठीक है, तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, बच्चों को uh, एक लाइव एनवायरनमेंट में भी पढ़ा सकते हैं। Okay, online shopping is available, आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो घर बैठे। It is possible to get in touch with people overseas and to chat with them. आप घर बैठ के कहीं भी ओवरसीज मतलब कहीं भी किसी भी थ्रू आउट the world कहीं भी किसी भी पर्सन से बात कर सकते हो। Okay, it is possible to search any information any time. अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप किसी भी टाइम उसको सर्च कर सकते हो। तो बहुत सारे फायदे हैं टेक्नोलॉजी के, but like everything there are undeniable effects of technology on on our health.
बहुत सारे फायदे हैं, लेकिन कुछ अनडिनाइबल अनडिनाइबल जिनको मना नहीं किया जाता, ऐसे कुछ इफेक्ट्स भी पड़ते हैं टेक्नोलॉजी के हमारी हेल्थ पर, अगर हम बहुत ज़्यादा यूज करते हैं टेक्नोलॉजी का, right. Okay, now here we have negative effects of technology on people's health. अगर आप बहुत ज़्यादा यूज करते हो लैपटॉप्स का, आईपैड्स का, मोबाइल फोन्स का, आप बहुत ज़्यादा यूज कर रहे हो टेक्नोलॉजी का, तो इसका जो नेगेटिव इफेक्ट होता है वो क्या होता है लोगों की हेल्थ पर? नेक स्ट्रेन, स्ट्रेन आ जाता है नेक में, विजन प्रॉब्लम, आई साइट, बच्चों जो बच्चे बहुत ज़्यादा मोबाइल फोन्स या यूज़ करते हैं उनकी क्या होती है, आंखें कमज़ोर हो जाती हैं, स्लीपिंग डिसऑर्डर, नींद नहीं आती, उनको एक एंग्जाइटी सी रहती है, स्ट्रेस लेवल इंक्रीज होता है, लॉस ऑफ अटेंशन, मतलब उनका अटेंशन जो होती है लेवल, कंसंट्रेशन नहीं बन पाता है, इंटरनेट एडिक्शन, इंटरनेट की बहुत ज़्यादा एडिक्शन हो जाती है, इमोशनल इंस्टेबिलिटी, इमोशनल वो स्टेबल नहीं रह पाते क्योंकि फैमिली टाइम वो फैमिली टाइम वो स्पेंड नहीं करते हैं, वो मोस्ट ऑफ the times क्या रहते हैं, ऑनलाइन रहते हैं, वर्चुअल वर्ल्ड में रहते हैं, तो यहाँ पे उनकी बहुत इमोशनली क्या हो जाते हैं, इनस्टेबल हो जाते हैं। Feeling memory, loss of memory होता है अगर आप बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूज़ करोगे। मसल्स एंड जॉइंट पेन, अगर आप किसी भी पोस्चर में बैठ के घंटों घंटों गेम्स खेल खेल रहे हो, वीडियोस देख रहे हो, मूवीज देख रहे हो, तो क्या होगा, उससे आपके मसल्स और जॉइंट पेन भी हो की भी प्रॉब्लम होती है। तो बहुत सारे नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं टेक्नोलॉजी का अगर आप आ, क्या करते हो, बहुत ज्यादा यूज करते हो। Okay, now we have tips for using technology in a healthy way. आप टेक्नोलॉजी को एक हेल्दी तरीके से भी यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ये उसके लिए कुछ टिप्स हैं। Some tips for ensuring healthy screen time includes remove unnecessary apps from your phone to prevent you from constantly checking them for updates. अपने फोन में से बहुत सारे अगर unnecessary apps आपने इंस्टॉल कर रखे हैं तो उनको हटा दो, जिससे कि क्या होते हैं ऐप्स अगर आपने बहुत सारे डाले हुए हैं तो क्या होगा, तो उनके अपडेट्स आते रहेंगे, ओके, उनके नोटिफिकेशंस आते रहेंगे, तो आप बार बार चेक करोगे तो क्या होगा। इसलिए आप क्या करो, यूजलेस ऐप्स को हटा दो, जिससे कि बहुत सारे ऐप्स नहीं होंगे, उनके नोटिफिकेशंस नहीं आएंगे, आप बार बार उनको चेक नहीं करोगे, right. Set screen time limits and stick to them. आप अपना एक एक टाइम सेट कर लो कि इतने टाइम तक मुझे ये यूज करना है डिवाइस, इतने टाइम तक मुझे स्क्रीन इसकी यूज करनी है, ओके, और उसी टाइम लिमिट तक आपको स्टिक रहना है, ओके, आप वही फॉलो, अपना स्केड्यूल फॉलो करो। Log off and take regular breaks, ठीक है, अपने डिवाइस को कुछ टाइम के लिए लॉग ऑफ करो और बीच बीच में ब्रेक्स लेते रहो, राइट right? अगर आप ऑफिस वर्क कर रहे हो even then you have to do this, right. Review and maximise your privacy settings on social media. अगर आप सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा यूज करते हो तो वहाँ पे अपनी प्राइवेसी को क्या करना चाहिए, बढ़ाना चाहिए प्राइवेसी सेटिंग को। ये नहीं कि आपने सब कुछ पब्लिक कर दिया तो everybody is able to see what is going on in your life, right.
Be selective about what you want to post. हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आप क्या पोस्ट कर रहे हो and who you want to see it, और आप किसको ये दिखाना चाहते हो। समटाइम्स क्या होता है, कुछ लोग कैसे भी पोस्ट डाल देते हैं तो वो क्या होता है बहुत ज़्यादा उन लोगों के लिए हार्मफुल भी हो जाते हैं। Fine. Keep meal times gadget free. अगर आप खाना खा रहे हैं, कुछ भी आपका ब्रंच टाइम है, आपका लंच टाइम है, आपका डिनर है, तो उसको हमेशा गैजेट फ्री रखो। Okay, keep electronic device out of your bedroom. Avoid using digital device for at least an hour before going to bed. Okay, अपने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को, फोन्स को अपने बेडरूम के बाहर रखना चाहिए और अगर आप सोने जा रहे हो तो उससे एटलीस्ट वन आवर पहले आपको क्या कर देना है, अपने डिवाइसेस को यूज करना बंद कर देना है। Use the internet to stay connected but prioritize real world relationship over virtual ones. तो ये क्या कह रहा है कि आप इंटरनेट से एक दूसरे से कनेक्टेड रहो, लेकिन हमेशा प्रायोरिटी किसको देनी है, जो आपके रियल वर्ल्ड में जो आपके रिलेशनशिप्स हैं, आपके पेरेंट्स हैं, फ्रेंड्स हैं, उनको आपको ज्यादा प्रायोरिटी देनी है instead of the instead of virtual friends and virtual environment. Fine. Okay. If you are parent or caregiver, many of the same principle apply. अगर आप पेरेंट हैं या आप केयर टेकर हैं, बच्चों को आप संभालते हैं, तो आपको यही कुछ जो रूल्स हैं वो अपने बच्चों पर भी अप्लाई करने चाहिए। Set limits on screen time and restrict it before bed times and during meal times. आपको स्क्रीन टाइम पे एक लिमिट्स बच्चों को कहना चाहिए कि आप इतने से इतने टाइम ही मोबाइल फोन यूज कर सकते हो या आप आईपैड्स या लैपटॉप्स यूज कर सकते हो। ओके, एंड बेड्स पे जाने से पहले या बच्चे जब खाना खाते हैं तो क्या उनको गैजेट्स का यूज करना अलाउ नहीं होना चाहिए। Fine. Encourage in person interaction over online interaction. बच्चों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्शन करें जिससे कि वो ऑनलाइन इंटरेक्शन कम कर सकें। ठीक है, बच्चों की लाइफ में आप जितना उन, उनसे मिक्सअप होंगे उतना ही वो वर्चुअल वर्ल्ड से बाहर रहेंगे। Fine. Encourage children to have technology free play time. बच्चों को आ, ऐसे प्ले टाइम में उनको इंडल्ज करें जो क्या हो, गैजेट्स फ्री हो, लाइक उनको पार्क ले जाएं, वहाँ वो खेलें। ओके, उनके साथ कुछ गेम्स प्ले करें जिससे कि वो जो टेक्नोलॉजी है, जो गैजेट्स हैं, उनसे थोड़ा दूर रहें। Okay, make sure you have aware of what program, games and app they are spending time on. और हमेशा ध्यान रखें कि जो आपके बच्चे इंटरनेट का यूज कर रहे हैं तो कौन से प्रोग्राम्स देख रहे हैं, क्या गेम्स खेल रहे हैं, कौन सी एप्स यूज कर रहे हैं। Fine. Explore technology together with your children. अगर आपको कुछ भी सर्च करना है, कोई भी टेक्नोलॉजी एक्सप्लोर करनी है तो अपने बच्चों के साथ बैठ के एक्सप्लोर करें। Fine. Use a use a parental control app as well as maximize their exposure to online sorry minimize their exposure to online content. Okay, जहां पे जरूरत हो पेरेंटल कंट्रोल ऐप का यूज करें जिससे आप कंट्रोल कर सकें और क्या करना चाहिए, अपने बच्चों को जो ऑनलाइन एक्सपोजर है उसको मिनिमाइज करना चाहिए, उसको कम कर देना चाहिए। फाइन, ओके। तो ओवरऑल समरी हमारी क्या है, technology is an integral aspect of modern life. Technology एक क्या है, एक अभिन्न अंग है जिसको हम नहीं, जिसके बिना हम नहीं रह सकते। And there are both positive and negative effects of technology use on human health. तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी का बहुत पॉजिटिव इफेक्ट भी हमें मिलता है और नेगेटिव इफेक्ट भी मिलता है। Taking sensible steps such as setting limits on screen time, तो कुछ सेंसिबल स्टेप्स लेने की वजह से like limit time sorry screen time एक लिमिटेड टाइम तक यूज करना, एंश्योरिंग करेक्ट पोस्चर, एक करेक्ट पोस्चर में रहना। जब आप लैपटॉप यूज कर रहे हो आपको क्या करना है, इरेक्ट पोजीशन में रहना है, ये नहीं कि आप झुक के आ, काम कर रहे हो तो क्या होगा, इससे आपकी बैकबोन पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। Taking regular breaks, time to time क्या करना है आपको अपने गैजेट से, लैपटॉप से, आईपैड से ब्रेक्स लेना चाहिए। एंड कीपिंग एक्टिव, और अपने आप को एक्टिव कर रखना चाहिए। Can help minimize the impacts of technology on health. तो अगर इससे क्या होगा, जो नेगेटिव इम्पैक्ट है टेक्नोलॉजी का वो आपकी हेल्थ पे कम से कम पड़ेगा। Okay okay children, now we will meet in next video with some useful topic. Till then keep studying, be safe and subscribe my channel for more useful videos.